नमस्कार दोस्तों, Upsssc Classes में आप लोगों का स्वागत है। मित्रों, आज मैं Science GK विज्ञान जनरल नॉलेज से बहुत ही महत्वपूर्ण 20 प्रश्नों को सम्मिलित किया हूं और ये पार्ट टू है। पार्ट वन मैं अपने चैनल पे अपलोड कर दिया हूं। पार्ट वन GK का भी मैं इस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग वहां से देख सकते हैं। तो चलिए मित्रों स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर फर्स्ट है कि टार्च से किस प्रकार के प्रकाश पुंज की प्राप्ति होती है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसमें चार जो है ऑप्शन दिए हैं, तो इसका राइट आंसर होगा संसृत प्रकाश पुंज। टार्च से जो है संसृत प्रकाश पुंज की प्राप्ति होती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है, कैसा बनने वाला प्रतिबिंब होता है मित्रों? तो वास्तविक और उल्टा। नेक्स्ट प्रश्न है कि नेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया होती है, किस प्रकार की क्रिया होती है? तो यह है सिलियरी पेशियों द्वारा, सिलियरी पेशियों द्वारा जो है समायोजन की क्रिया होती है। नेक्स्ट है कि किसी नेत्र का निकट बिंदु होता है, क्या होता है? इसके ऑप्शन देखिए, आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका राइट आंसर होगा 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है आंख की पुतली किस प्रकार कार्य करती है? तो प्रश्न नंबर पाँच का राइट आंसर है ए, परिवर्ती द्वारक की भांति। आंख की पुतली परिवर्ती द्वारक की भांति कार्य करती है। सामान्य मानव नेत्र का दूर बिंदु होता है, कितना होता है? तो इसका राइट आंसर है बी, अनंत पर होता है। सामान्य मानव का नेत्र बिंदु जो है अनंत पर होता है। नेक्स्ट है सिनेमा के पर्दे पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? तो वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। सिनेमा के पर्दे पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। नेक्स्ट है कौन रंग है जिसका खतरे के सिग्नल में उपयोग होता है? तो कौन सा रंग है? तो आप लाल रंग जो है खतरे के जो है खतरे के लिए उपयोग होता है लाल रंग।
नेक्स्ट है किलोवाट घंटा मात्रक है, किसका मात्रक है? तो किलोवाट घंटा ऊर्जा का मात्रक है। नेक्स्ट है विद्युत बल्ब का फिलामेंट फिलामेंट जो किस होता है, किसका होता है? तो विद्युत बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट है प्रतिरोधकता का मात्रक है, तो प्रतिरोधकता का मात्रक है ओम मीटर। नेक्स्ट है विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं, क्या कहते हैं? जनित्र कहते हैं। नेक्स्ट है निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति के चश्मे में लगा होता है, किस प्रकार का लेंस लगा होता है? तो अवतल लेंस लगा होता है। दीर्घ दृष्टि दोष वाला व्यक्ति के चश्मे में लगा होता है, तो इसमें क्या लगा होता है? उत्तल लेंस लगा होता है। तेज प्रकाश में पुतली का आकार कैसे हो जाता है? तो तेज प्रकाश में पुतली का आकार मित्रों छोटा हो जाता है। तेज प्रकाश में पुतली का आकार कैसा होता है? तो छोटा हो जाता है। नेक्स्ट है कि दूर दृष्टि दोष वाली आंखें साफ साफ देख सकती हैं, तो दूर की वस्तुओं को साफ साफ देख सकती हैं। नेक्स्ट है मानव नेत्र में जो बिंदु प्रकाश के लिए बिल्कुल सुग्राही नहीं रहता है उसे कहते हैं, तो उसे कहते हैं अंध बिंदु। मानव नेत्र में होता है, तो मानव नेत्र में उत्तल लेंस होता है। नेक्स्ट है उदय और अस्त होते समय सूर्य दिखाई देता है किस रंग का? तो लाल रंग का दिखाई देता है। तो ये रहे मित्रों आपके फॉर ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साइंस GK. आप लोगों को मेरा प्रयास अच्छा लग रहा है तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।